दोस्तों नमस्कार, आज आपको हम बताने जा रहे हैं एक ऐसे शख्स की कहानी जो IPS बना, शिक्षक रहा और IAS बना और पाँच साल तक एक बड़े शहर का कलेक्टर, लेकिन यहीं से उसका भविष्य बदल जाता है, राजनेता बन जाता है और वह Chhattisgarh का पहला मुख्यमंत्री बनता है। आज हम बात कर रहे हैं Ajit Jogi की। Ajit Jogi की तबीयत ठीक नहीं है, अस्पताल में भर्ती हैं, लेकिन अब सवाल वही है कि क्या Ajit Jogi की तरह कोई और है Chhattisgarh में, मध्य प्रदेश में, जो IAS IPS के बाद राजनेता बना हो और उसकी इतनी पॉपुलैरिटी रही हो। मात्र तीन साल तक मुख्यमंत्री रहने वाले Ajit Jogi का नाम और कद पूरे भारत में बना हुआ है। आज इनकी चर्चा हम कर रहे हैं। जरा आपको बताते हैं Ajit Jogi की कहानी क्या है। Ajit Jogi Bhopal के मौलाना आज़ाद कॉलेज के Mechanical Engineering से गोल्ड मेडलिस्ट बनते हैं और वहीं से Raipur चले जाते हैं। Raipur के राष्ट्रीय तकनीकी संस्थान में लेक्चरर बन जाते हैं। कुछ दिन इनका मन लगता है, उसके बाद ये सिविल सर्विस की तरफ बढ़ जाते हैं और यहीं से कहानी शुरू होती है Ajit Jogi के बनने की। सबसे पहले इनका IPS में चयन होता है, उसके दो साल बाद ये IAS बन जाते हैं। उन्नीस सौ इक्यासी से उन्नीस सौ पचासी तक इंदौर के डीएम रहते हैं। इनके काम की इतनी महक बढ़ती है कि बात दिल्ली तक पहुंच जाती है और इन्हें फिर राजीव गांधी की तरफ से ऑफर आता है और ये कांग्रेस ज्वाइन कर लेते हैं। Ajit Jogi उन्नीस सौ पचासी के बाद राजनेता के तौर पर सामने आ जाते हैं। उन्नीस सौ छियासी की बात है, Ajit Jogi कांग्रेस में जा चुके थे। इन्हें अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अनुसूचित जाति और जनजाति का सदस्य बनाया गया। महीने दो महीने की बात थी कि इन्हें राज्यसभा सदस्य भी बना दिया जाता है और लगातार बारह साल तक राज्यसभा सदस्य रहते हैं। लगातार बारह साल सदस्य रहने के बाद उस दौरान इन्होंने बहुत सारे काम भी किए। उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ नवासी मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महासचिव रहे। उन्नीस सौ नवासी में मणिपुर लोकसभा सीट के पर्यवेक्षक बनाए गए। पंचानवे में सिक्किम विधानसभा चुनाव के केंद्रीय पर्यवेक्षक के रूप में गए। लगातार इनका कद कांग्रेस में बढ़ता जा रहा था, कांग्रेस में इनकी पकड़ बनती गई और उसी बीच मध्य प्रदेश का बंटवारा हो गया। सन दो हज़ार की बात है, Chhattisgarh के पहले मुख्यमंत्री के रूप में Ajit Jogi का नाम जाता है और तीन साल तक ये मुख्यमंत्री रहते हैं। वहीं से दो हज़ार चार में इन्होंने महासमुंद लोकसभा सीट से चुनाव लड़ा और जीत गए। चार में सांसद भी बन जाते हैं और फिर चौदह में वहीं से चुनाव भी हार जाते हैं। मरवाही इनकी विधानसभा सीट रही है जहां से चुनाव लड़ा करते थे।
Ajit Jogi Chhattisgarh में एक पर्याय बन गए राजनीति के। जो भी पार्टी वहां चुनाव लड़ने आई वह या तो Ajit Jogi को समर्थन करती थी या बिना उनकी लड़ती नहीं थी। लेकिन कांग्रेस की स्थिति लगातार Chhattisgarh में खराब होती जा रही थी और Ajit Jogi मजबूत होते जा रहे थे। इसी बीच Ajit Jogi कांग्रेस से बाहर हो जाते हैं और Chhattisgarh में 23 जून 2016 को Ajit Jogi ने अपनी एक पार्टी बनाई जिसका नाम उन्होंने रखा जनता कांग्रेस Chhattisgarh. हालांकि जनता कांग्रेस Chhattisgarh 2018 के विधानसभा चुनाव में कुछ बेहतर नहीं कर पाई, मगर Ajit Jogi की अभी भी चलती है। जनता के बीच में जनता की नब्ज पकड़ने वाला यह नेता अधिकारी भले रहा, लेकिन इसका लंबा समय जीवन का राजनेता के तौर पर गुजरा और लगातार यह आवाज उठाता रहा Chhattisgarh के विकास, Chhattisgarh के उत्थान की, और अपना कद बनाता रहा। बेटा, पत्नी, बहू सभी चुनाव में गए, कुछ को जीत मिली और कुछ हारे भी, मगर Ajit Jogi पर कभी भी परिवारवाद का आरोप नहीं लग पाया और बाद में 18 के चुनाव में Mayawati को भी इनसे वहां गठबंधन करना पड़ा। हालांकि दोनों पार्टियों को बड़ा फायदा नहीं हुआ, लेकिन Ajit Jogi की जब भी चर्चा होती है राजनीति में तो एक कद्दावर और मजबूत नेता की होती है। Ajit Jogi की चर्चा इसलिए आजकल हो रही है क्योंकि वो बीमार हैं और उनके बारे में तमाम अफवाहें भी सामने आ रही हैं। मुझे लगता है कि आपको ये रिपोर्ट अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। लगातार हम ऐसे वीडियो आपको दिखाते रहेंगे। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।